नमस्कार, आश्रम यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। वर्तमान समय में सभी लोग सरकारी जॉब, सरकारी नौकरी के प्रति बहुत अधिक आकर्षित हो रहे हैं और हम इस हथेली से ये जानने का प्रयास करेंगे। ऐसे तो हथेली में कई एक चिन्ह है जो जो ये बतलाते हैं कि आपको govt job मिल सकती है, कई एक रेखाएं होती है। हम इस हथेली से वर्तमान समय में जो हथेली मेरे पास आई है इसमें जानने का प्रयास करेंगे कि इनके हथेली में जॉब की क्या संभावनाएं बन रही है। तो आइए आज का अंक हम शुरू करते हैं। तो जब अब किसी हथेली को आप देखते हैं तो सबसे पहले उसकी जीवन रेखा को अवश्य देखना चाहिए। हथेली की बनावट के बाद आयु रेखा। जब इनकी आयु रेखा को हम इस प्रकार से देख रहे हैं, बिल्कुल साफ सुथरी और लंबी आयु रेखा है, जो ये बतला रही है कि इनकी आयु रेखा साफ सुथरी अस्सी पचासी या पचासी वर्ष से भी अधिक अच्छी आयु में, ये नब्बे वर्ष तक की आयु भी बिल्कुल साफ सुथरी अवस्था में ये जी सकती है, जो वर्तमान समय में दिख रही है हथेली में। दूसरी जो सबसे पॉजिटिव चीज़ हथेली में दिख रही है, इनकी आयु रेखा पर से कई एक रेखा, एक रेखा तो गुरु पर्वत पर चली गई है, जो कि उच्च महत्वाकांक्षा को दिखला रही है। जीवन में बहुत कुछ पाने की इच्छा, सब कुछ करने की इच्छा, इस प्रकार की चीज़ें, और ये बहुत हद तक सफल भी होते हैं। तो ये रेखा सबसे पॉजिटिव चिन्ह है। दूसरी इनकी हथेली में छोटी छोटी कई रेखाएं इस प्रकार से ऊपर उठती हुई दिख रही है, जिसे हम प्रोग्रेस लाइन कहते हैं, सफलता की रेखा कहते हैं। इसे इस रेखा के हम जब उम्र की गणना करते हैं तो इनको करीब करीब पैंतीस वर्ष की आयु तक में, यहाँ तक में कई एक सफलता की रेखाएं लगातार दिख रही, जो बता रही है कि जीवन में इनको सफलता के कई मौके मिलेंगे और यदि ये, ये सफलता के मौके इनके जॉब पाने के मौके में बदल सकते हैं, यदि ये सच्चे सही मन से इनका प्रयास करें तो ये सफल होंगे। तो एक पॉजिटिव साइन तो इनके हथेली में मिल गया कि सफलता के कई मौके इनके लाइफ पर दिख रहा है, उम्र की इस रेखा पे दिख रही है। अब दूसरी स्थिति देखते हैं तो सूर्य सबसे पहले हमें देखना पड़ता है सूर्य की स्थिति, यदि आप खास करके गवर्नमेंट क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो। जब हम यहाँ देख रहे हैं तो इनकी हथेली में एक रेखा बहुत अच्छी दिख रही है, जिसे हम विद्या की रेखा कहते हैं। मतलब ज्ञान की अंदर में विद्या, ज्ञान, इसे पढ़ाई का एजुकेशन नहीं, इसे ज्ञान से जोड़ के देखा जाता है, शिक्षा से नहीं, ज्ञान से, बुद्धि से। तो ये इनकी हथेली में ये रेखा है जो बताते हैं कि काफ़ी बुद्धिमान और ज्ञानवान व्यक्ति हैं। और दूसरी स्थिति जब हम इनके सूर्य पर देखते हैं, चूँकि सूर्य जो है महत्वपूर्ण हो जाता है आपको गवर्नमेंट सेक्टर के लिए विशेषकर, तो सूर्य पर्वत यहाँ पर इनका दबा हुआ नजर आ रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में जाने के लिए सूर्य पर्वत अच्छे अवस्था में हो, शनि अच्छे अवस्था में हो, ये दोनों का योग बहुत आवश्यक होता है। सूर्य अच्छे अवस्था में हो, गुरु अच्छे अवस्था में हो, ये भी आवश्यक होता है। तो इस हथेली में जो दिख रही है गुरु सामान्य अवस्था में दिख रही है, हालांकि गुरु पे पॉजिटिव चिन्ह नजर आ रहे हैं, जैसे कि इसमें एक ट्रायंगल बना हुआ साफ सुथरा यहाँ नजर आ रहा है। तो मैं पहले बता दूं कि अगर गुरु पे आपको क्रॉस बनता हो, गुरु पे यदि ट्रायंगल बनता हो, तो ये अपने आप में सरकारी क्षेत्र में जाने का एक रास्ता खोलता है। तो इस हथेली में हम देख रहे हैं कि एक ट्रायंगल का निर्माण इस हथेली में हो पा रहा है इस प्रकार से। साथ में इनके हथेली में एक पॉजिटिव साइन है कि सूर्य रेखा अच्छी स्थिति में दिख रही है, बिल्कुल हृदय रेखा से निकलती हुई मजबूत सूर्य रेखा इनके हथेली में है। हाँ, सूर्य थोड़ा डाउन अवश्य है, लेकिन यदि ये प्रयास करें, सूर्य से संबंधित कुछ उपाय कर लें, ध्यान दें, यदि सूर्य पर्वत डाउन अवस्था में है तो सूर्य से संबंधित ये कुछ उपाय कर लें, तो इनको सर सेवा में जाने की मौके बहुत अच्छे मिलेंगे, बहुत ही अच्छा इनकी हथेली में एक चांस बन रहा है। ऐसे तो इस हथेली में कई एक चिन्ह बन रहे हैं, जैसे शनि पर एक विशेष प्रकार का चिन्ह इनको देखने को, जिसकी चर्चा हम अगले अंक में कर लेंगे। आज के अंक में गवर्नमेंट सेक्टर से ही जोड़ के देख रहे हैं। अब देखिए, जब इनकी उंगलियों को देखते हैं तो इनके बीच में गैप नज़र नहीं आ रहा है। ये ऐसा लग रहा है कि हथेली की उंगलियां इनकी बहुत अच्छी तरह से पैक होती है या सटके रहती है। तो ये भी एक अपने आप में एक अच्छा चिन्ह होता है जो कहता है कि ऐसे जातक धन को स्टोर करने की क्षमता रखते हैं, मतलब पैसा पकड़ के रखना या इनकी हथेली में पैसा रहना, बैंक बैलेंस होना, इस तरह की चीज़ें भी ये दिखलाती हैं। तो ये एक शुभ चिन्ह है। दूसरा देखिए, इनकी हथेली में तो कनिष्ठिका उंगली एक लंबी अवस्था में इसके इस पोर तक पहुंच रही है। अपने आप में यह दिखलाता है कि मनी मैनेजमेंट बहुत अच्छा होता है। ऐसे जातक जो है कई प्रकार की चीज़ों की ज्ञान रखते हैं, कई क्षेत्र की इनके पास विद्या और ज्ञान मिलेगी और इनके पास खास करके धन को कैसे कहाँ क्या करना है, ये मनी मैनेजमेंट बहुत अच्छा होता है। तो जीवन में ऐसे जातक जो है काफ़ी आगे बढ़ते हुए देखे जाते हैं। अब इनकी एक चीज़ जो हथेली में दिख रही है सबसे प्रमुख, चूँकि अंक छोटा है और समय कम रहता है, इनके अंगूठे को लेकर। अंगूठे को जब देखते हैं तो अंगूठा ऐसा प्रतीत होता है कि साइज अंगूठे को लेकर देख रहा हूँ कि साइज अंगूठे का मध्यम दिख रहा है, क्योंकि लंबा अंगूठे को जब आप यहाँ से मोड़ते हैं तो आपके ये यहाँ तक पहुँचता है, यहाँ तक पहुँचता है या यहाँ तक पहुँचता है, इस पर निर्भर करता है। यदि आपके इस भाग से बिल्कुल नॉर्मल अवस्था में अंगूठा ऊपर चले जाए तो ऐसे जातक कब माना जाता है अंगूठा लंबा है, ऐसे जातक हर क्षेत्र में सफल होते हैं। लेकिन जब अंगूठा आपका छोटा पड़ जाए, छोटा कहने का अर्थ होता है कि आपका इस भाग तक पहुंचे या इस इसके लगभग पहुंचे तो अंगूठा छोटा कहा जाता है। ऐसे जातक परिश्रमी बहुत होते हैं, मेहनत बहुत करते हैं, लेकिन साथ में जीवन में संघर्ष बहुत होता है। ध्यान दें, जीवन में संघर्ष बहुत होना इस चीज़ को दिखलाता है कि किसी भी चीज़ की प्राप्ति आपको आसानी से नहीं होती है। तो यदि अंगूठा छोटा है, इनका वास्तविक रूप से कितना बड़ा है ये तो जब हथेली को मोड़ेंगे तो ये पता चलेगा। लेकिन आप एक बात ध्यान लें, यदि हथेली आपका अंगूठा छोटा है, यहाँ तक पहुँचता है या इससे नीचे रह जाता है, तो जीवन में आपको, आप परिश्रमी बहुत हैं, मेहनत बहुत करते हैं, लेकिन उसके फल आपको कम प्राप्त होते हैं। जीवन में संघर्ष को अधिक दिखलाता है। आइए हम बात कर रहे थे गवर्नमेंट सेक्टर में जाने की। तो गवर्नमेंट सेक्टर के हमने दो तीन चिन्ह बतला दिए, जिसमें से पर्वतों की स्थिति भी बहुत महत्वपूर्ण है। गुरु पर्वत इस हथेली में सामान्य अवस्था में दिख रहा है। गुरु अच्छा होना, सूर्य का अच्छा होना, ये गवर्नमेंट सेक्टर में व्यक्ति को ले जाता है। आपके जीवन रेखा से कोई रेखा निकल कर इस प्रकार से शनि में चले जाए, ये भी आपको गवर्नमेंट सेक्टर में ले जाने के योग खोलता है। आपके हथेली में एक अच्छा सूर्य रेखा होना, जैसा कि इस हथेली में दिख पा रहा है, और एक अच्छा भाग्य रेखा, ये भी इनके हथेली में दिख पा रहा है। भाग्य रेखा का होना, ये भी आपको गवर्नमेंट सेक्टर में जाने के योग को दर्शाता है और बनाता है। तो कुल मिला के हथेली में जो भी प्राथमिक निष्कर्ष हमने निकाला है, ये हथेली अच्छी अवस्था में है, इनको सार्थक प्रयास करना चाहिए, सेवा इन्हें प्राप्त होने की संभावना बन रही है। हथेली में बहुत कुछ है, बाकी चर्चा अगले अंक में करेंगे। धन्यवाद।